जय हिंद ने welcome to study battle. देखिए आज के सेशन में हम लोग स्टार्ट करेंगे पर्यावरण और सतत विकास। ठीक है, ये हम लोग का न्यू सब्जेक्ट है जो कि हम लोग पूरे जितने भी प्रीवियस ईयर का क्वेश्चन आया हुआ है हम लोग डिस्कस करेंगे सारे प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन को। ठीक है, और जो कि अपकमिंग एग्जाम uppsc और uppsc जैसे एग्जामों में कारगर साबित होगा, एक तरह से पैनेसिया बोल सकते हैं। इन्वायरमेंट से बहुत सारा क्वेश्चन देखने को मिलता है हर एक एग्जाम में। तो इन्वायरमेंट को हम लोग बहुत ही अच्छे ढंग से डिस्कस करते हुए चलेंगे। सबसे पहले देखते हैं पर्यावरण। पर्यावरण देखिए टॉपिक है, पहला ही जो चैप्टर है पर्यावरण और सतत विकास में। पर्यावरण जो है, पर्यावरण आपको पता है पृथ्वी पर जो पाए जाने वाले भूमि, जल, वायु, पेड़ पौधे और जितने भी जीव जंतु हैं उनके समूह को जो हमारे चारों ओर हैं उनके सामूहिक रूप से अगर सबको मिला दिया जाए तो उसी को पर्यावरण कहते हैं। ठीक है, तो पर्यावरण कोई एक परिभाषा इंडिविजुअल नहीं है। कहने का मतलब है जितने भी पेड़ पौधे होंगे, भूमि हो गए, जल हो गए, जीव जंतु होंगे, उनके समूह को जो हमारे चारों तरफ हैं उन्हीं को सामूहिक रूप से पर्यावरण कहते हैं। और उनका संरक्षण करना भी हमारा कर्तव्य बनता है, क्योंकि उनको नष्ट अगर करेंगे तो जाहिर सी बात है कि आने वाले समय में जो इफेक्टिवनेस है हमारे ऊपर पड़ेगा। ठीक है, तो पर्यावरण के जो घटक होते हैं, दो तरह के घटक होते हैं, एक होता है जैविक घटक, एक होता है अजैविक घटक। ठीक है, अब इसको हम लोग डिटेल्स में देखेंगे, जैविक और अजैविक घटक के विषय में पूरा ही विस्तृत में अध्ययन करेंगे, जैविक और अजैविक घटन के विस्तार में। ठीक है, तो इसके अलावा देखिए जो जैविक और अजैविक घटक होते हैं आपस में अंतःक्रिया भी करते हैं और संपूर्ण प्रक्रिया को एक तंत्र के रूप में संचालित करते हैं। ठीक है, इसी को बोला गया है पारिस्थितिकी तंत्र के रूप में, इसी को परिभाषित किया गया है, या बोल सकते हैं पर्यावरण संरक्षण अधिनियम 1986। पर्यावरण संरक्षण अधिनियम 1986 के अनुसार पर्यावरण जो हो कि किसी भी जीव के चारों तरफ से घिरे हुए भौतिक दशाएं और उनके साथ की जो अंतःक्रियाएं हैं, जो क्रियाएं होती हैं उनके साथ, इन सभी को सम्मिलित करता है। परिवार, प-, प-, पर्यावरण जो कि दो शब्दों से मिला है, परिधर आवरण, परि प्लस आवरण, परि, परि प्लस आवरण। परि मीन्स क्या होता है, परि और आवरण दो शब्दों से म-, मिलकर बना है, जिसको बोलते हैं पर्यावरण। जिसका मतलब ये होता है, परि प्लस आवरण का मतलब होता है जो आवरण हमारे चारों ओर से घिरे हुए हैं उसी को पर्यावरण कहते हैं। ठीक है, तो पर्यावरण एक क्या है, अविभाज्य समष्टि है, मतलब इसमें जैविक और अजैविक तत्व आपस में क्रियाशील होते हैं। पर्यावरण के तीन घटक होते हैं, भौतिक और जैविक घटक। तीन घटक में पहला जब घटक है भौतिक या जैविक घटक, सेकेंड घटक है अजैविक हो गया, अजैविक है, सेकंड हो गया जैविक घटक, और जो थर्ड हो गया बोल सकते हैं मानव निर्मित जो गतिविधियां हो रही हैं उनको भी इसमें शामिल कर सकते हैं, जो सामाजिक और राजनीतिक गतिविधियां इसमें भी शामिल है। सांस्कृतिक पर्यावरण के अंतर्गत जो आर्थिक, सामाजिक और राजनीतिक गतिविधियां हैं उनको तो बोल सकते हैं मानव निर्मित मानव निर्मित गतिविधियां को इसमें भी रखा गया। तो तीन तरह के घटक हैं, ठीक है, और सभी जैविक और अजैविक घटकों घटकों का मिश्रण होता है जो जीवों को चारों तरफ से क्या करते हैं, प्रभावित करते हैं, ठीक है। तो अब हम लोग देखेंगे वन बाय वन करके। इसके पहले हम लोग पर्यावरण के देखे हैं, अब देखेंगे। देखिए पहला जो क्वेश्चन है, पहला क्वेश्चन को देखिए, पहला जो क्वेश्चन है इसको देखते ही रहिए। पहला क्वेश्चन है सतत विकास लक्ष्य 2020 के विषय में दिया गया है। देखो तो जाहिर सी बात है कि 2020 तो होगा नहीं, अभी करंट में 2023 चल रहा है, तो 2020 तेईस का रिपोर्ट नहीं आया, तो अभी हाल में ही 2022 का रिपोर्ट आया सतत विकास रिपोर्ट। इसको हम लोग देखेंगे, सतत विकास रिपोर्ट 2022 को देखेंगे। देखिए S D G sustainable development goal बोलते हैं, एस डी जी बोलते हैं। तो 2015 देखिए 2015 में जो सभी संयुक्त राष्ट्र संघ के सदस्य थे उन्होंने सतत विकास लक्ष्य हेतु 2030 एजेंडा, तो इसको इंग्लिश में बोलते हैं the 2030 agenda for sustainable development को एक तरह से अंगीकृत किया। इसमें कुल मिलाकर 17 गोल रखेंगे, 17 एसडीजी रखे गए, जो 17 विकास लक्ष्य रखे गए, और एक सौ उनहत्तर उपलक्ष्य को रखा गया या निर्धारित किया गया, जिनको हर हाल में 2030 तक प्राप्त करने का एक तरह से लक्ष्य रखा गया, ठीक है। इसी आधार पर सतत विकास रिपोर्ट इन्हीं लक्ष्यों, जो 17 लक्ष्य हैं और उपलक्ष्यों जो 169 उपलक्ष्य हैं, इन्हीं को प्राप्त करने की दिशा में हर वर्ष अवलोकन किया जाता है, हर हर वर्ष बैठक किया जाता है और हर वर्ष एक तरह से वैश्विक अवलोकन किया जाता है 17 गोल और एक सौ उनहत्तर उपलक्ष्य को प्राप्त करने की दिशा में। 2015 में हुआ, निर्धारित किया गया कि 2030 तक जो 17 गोल है और एक सौ उनहत्तर उपलक्ष्य हैं, इनको, इनको हर हाल में हमें प्राप्त करना है, ठीक है। तो यही है। तो सबसे इम्पोर्टेंट तो क्वेश्चन यही है कि कितने लक्ष्य निर्धारित किए गए। लक्ष्य तो 17 है, उपलक्ष्य कितना एक सौ उनहत्तर। कब तक निर्धारित करना, कब तक हमें प्राप्त करना, 2030 तक, ठीक है। इसको जारी कौन करता है? जारी करने वाला है UN sustainable development solution network. इनको देखिए अभी हाल में मैं यहाँ पे लिखा हूँ UN sustainable development report network, जो कि एस डी एस एन द्वारा जारी किया जाता है और अभी हाल में सतत विकास रिपोर्ट 2022 को जारी किया गया है। इसका यह सातवां संस्करण था, जो कि हमने यहाँ पे पॉइंट आउट कर दिया है, सातवां संस्करण। और इनका जो 2000 रिपोर्ट का जो शीर्षक था, इस वर्ष का रिपोर्ट का शीर्षक था कि the यहाँ पे लिखा हुआ है, थीम था from crisis to sustainable development the S D G as the road map to 2013 and beyond. इसको बोलते हैं, बोल सकते हैं संकट में सतत विकास तक एसडीजी वर्ष 2030 और उसके आगे के रोड मैप के रूप में। ठीक है, तो रिपोर्ट के अंतर्गत जो एसडीजी सूचकांक है और डैशबोर्ड दोनों को शामिल किया गया है और कुल मिला के जो उच्चतम स्कोर है, जो सूचकांक का औसत स्कोर है इस साल का 2022 का, 2022 का जो स्कोर है छियासठ रखा गया है, जो कि औसत स्कोर है 2021 का। और 2022 में जो टॉप लेवल का कंट्री है जो कि एसडीजी 17 जो गोल है उसको प्राप्त करने की ओर अग्रसर है, और जिसमें से फिनलैंड टॉप नंबर वन पे है। फिनलैंड जो कि मैंने लिख रखा है, इसका स्कोर है 86.51 के साथ फर्स्ट नंबर पे है। डेनमार्क सेकंड नंबर पर, वहीं पर स्वीडन जो कि थर्ड नंबर पर बना हुआ है एसडीजी सूचकांक 2022 के लिस्ट में। और चौथे नंबर पर नॉर्वे है, पाँचवें नंबर पर ऑस्ट्रिया है। वहीं पर देखा जाए अंतिम से, अंतिम से पाँच स्थान तो सबसे लास्ट में सूडान है, सॉरी दक्षिण सूडान है। उसके बाद उसके पहले मध्य अफ्रीकी गणराज्य जो कि एक सौ बासठ नंबर पे है। टोटल एक सौ तिरसठ कंट्री इस बार इसमें शामिल हुए हैं। एक सौ तिरसठ कंट्री को रैंकिंग प्रदान किया गया। अब देखते हैं अपना प्यारा देश भारत का रैंक कहाँ पे है। अपना प्यारा देश भारत का 163 में रैंक है 121। तो ओवरऑल जो स्कोर है भारत का, ओवरऑल स्कोर है साठ दशमलव तीन दो स्कोर है और एक सौ इक्कीस जो कि रैंक है। तो ये दोनों ही भूलना नहीं है। और एसडीजी को प्राप्त करने में सरकारी प्रति प्रतिबद्धताओं और प्रयासों की दृष्टि से भारत को निम्न एसडीजी प्रतिबद्धता की श्रेणी में 40 से 50 में वर्गीकृत किया गया है। ठीक है, तो I hope इसमें आप भूलेंगे नहीं। तो भारत का जो स्थिति है में लगातार अगर देखा जाए तीन वर्ष में गिरा गिरावट दर्ज किया जाए। देखिए यहाँ पे आपने देखा 2020 में कितना है, 2020 में 117 है, 2021 में 120 है, 2022 में जो स्कोर है आपको पता है 121 है। तो हर साल गिरावट दर्ज की जा रही है। अब भारत जो कि मध्यम सुधार ही दर्ज किया है, बहुत ज़्यादा सुधार दर्ज नहीं किया गया। अगर वहीं पर देखा जाए तो बांग्लादेश और कंबोडिया दो ऐसे देश हैं जो 2015 के बाद एसडीजी पर सबसे आगे, सबसे अधिक प्रगति किया है। ठीक है, तो सबसे अधिक प्रगति किया है बांग्लादेश और कंबोडिया। तो आपने यहाँ पे देखा सतत विकास लक्ष्य, सतत विकास रिपोर्ट 2022 के विषय में काफ़ी डिटेल्स में हम लोग देख लिए हैं। तो I hope इसमें क्लियर हो गए होंगे एकदम सतत विकास लक्ष्य के विषय में पूरा एकदम आपको कन्फ्यूजन कोई भी नहीं होना चाहिए। ठीक है, तो इसके अलावा आप क्वेश्चन को देखते हैं। दूसरा क्वेश्चन है, दूसरा क्वेश्चन है देखिए, जलमंडल, स्थलमंडल, जैवमंडल तथा जीवों में से पृथ्वी का सर्वाधिक बृहद पारिस्थितिकी तंत्र है, सबसे बृहद पारिस्थितिकी तंत्र है वह है जैवमंडल। पृथ्वी का सबसे पारिस्थितिकी तंत्र है जैवमंडल है। इसके अलावा नेक्स्ट क्वेश्चन है नेशनल ग्रीन ट्रिब्यूनल जिसको बोलते हैं एनजीटी की भारत सरकार द्वारा स्थापना 2010 में किया गया है। और इसके अलावा देखिए अभी पर्यावरण से क्या अभिप्राय है? पर्यावरण से अभिप्राय यही है कि भूमि, जल, वायु, पौधे और पशुओं की प्राकृतिक दुनिया जो इनके चारों ओर अस्तित्व में है और उनकी संपूर्ण दशाओं का योग जो व्यक्ति को एक बिंदु पर घेरे हुए होता है। इसके अलावा भौतिक और जैविक और सांस्कृतिक तत्वों की अंतःक्रिया व्यवस्था को भी अंत संबंधित होता है। अब देखिए पृथ्वी पर पाए जाने वाले भूमि, जल, वायु, पेड़ पौधे और जीव जंतुओं का समूह जो हमारे चारों ओर सामूहिक रूप से हैं उन्हीं को बोलते हैं पर्यावरण। ठीक है, तो पर्यावरण का परिभाषा आपने देखा। इसके अलावा देखिए उन्नीस सौ छियासी के अधिनियम के अनुसार जो पर्यावरण का परिभाषा क्या है, पर्यावरण किसी भी जीव के चारों तरफ से घिरे हुए भौतिक और जैविक दशाएं उनके साथ अंतःक्रिया के सम्मिलित को ही पर्यावरण को परिभाषित किया गया, जो कि पर्यावरण संरक्षण अधिनियम उन्नीस सौ छियासी के तहत इसको परिभाषित किया गया है। ठीक है, और इसके अलावा देखते हैं पर्यावरण सुरक्षा से संबंधित नहीं है, गरीबी कम करने जो कि सुरक्षा से संबंधित नहीं है। भारत में पर्यावरण संरक्षण अधिनियम उन्नीस सौ छियासी पारित हुआ। पर्यावरण बनता है जीवित घटकों, भूप्राकृतिक घटक और अजैव घटकों से। इसके अलावा देखिए पर्यावरण के कुछ कारण संसाधन के रूप में कार्य करते हैं तथा कुछ कारक नियंत्रक के रूप में कार्य करते हैं। ठीक है, इसके अलावा धार्मिक विकास के संदर्भ में अगर देखा जाए तो पीढ़ीगत संवेदनशीलता का विषय है प्राकृतिक संसाधन जो कि संवेदनशीलता का विषय है। और देखिए सबसे ज़्यादा अगर गैस के रूप में देखा जाए, सबसे ज़्यादा गैस, देखिए सबसे ज़्यादा गैस जो कि seventy eight point zero eight percentage gas जो कि नाइट्रोजन गैस पाया जाता है। ऑक्सीजन का वहीं बात किया जाए पर्यावरण में ऑक्सीजन जो कि बीस दशमलव नाइन फाइव मतलब लगभग इक्कीस माना जाता है। वहीं पर इसके बाद आर्गन है। कार्बन डाइऑक्साइड का देखिए बहुत ज़रूरी है, कार्बन डाइऑक्साइड का जो परसेंटेज है point zero three six percentage है कार्बन डाइऑक्साइड का। तो सबसे हाईएस्ट परसेंटेज है नाइट्रोजन का। ठीक है, तो नाइट्रोजन का सबसे ज़्यादा परसेंटेज है। तो पृथ्वी पर जो विद्यमान गैस हो गए, गैस के समूह को ही वायुमंडल कहते हैं। इसके अलावा नाइट्रोजन, ऑक्सीजन, कार्बन डाइऑक्साइड बहुत सारी गैसें पाई जाती हैं, इसमें से नाइट्रोजन सबसे ज़्यादा है, इसके बाद ऑक्सीजन है, कार्बन डाइऑक्साइड का मात्रा पॉइंट जीरो थ्री सिक्स है। ठीक है, और जो स्वपोषी पेड़ पौधे होते हैं और इनके प्राण और जीने के लिए ऑक्सीजन की आवश्यकता होती है। ऑक्सीजन का उत्सर्जन और वायुमंडल को दूषित करने वाले जो ग्लोबल वार्मिंग के लिए जिम्मेदार गैस है कार्बन डाइऑक्साइड का अवशोषण करती है पेड़ पौधे। तो पेड़ पौधे देखिए एक बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं, क्योंकि पेड़ पौधे जो ऑक्सीजन का उत्सर्जन करती हैं और जो कार्बन डाइऑक्साइड गैस है जो कि ग्लोबल वार्मिंग के लिए जिम्मेदार है, दूषित के लिए जिम्मेदार है, उसको क्या करती है, अवशोषण करती है। तो पेड़ पौधे का होना बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है, ठीक है। तो इसमें देखिए धारणीय विकास के उप धारणीय देखिए इसको देख लेते हैं। धारणीय विकास के उपयोग के संदर्भ में अंतर पीढ़ीगत संवेदनशीलता है। प्राकृतिक संसाधन एनजीटी का पूर्ण रूप है नेशनल ग्रीन ट्रिब्यूनल, जो कि एनजीटी का पूर्ण रूप है, ठीक है। इसके अलावा देखिए सतत विकास, सतत विकास मानव समाज के कल्याण हेतु महत्वपूर्ण है, ये बिल्कुल ही करेक्ट है। और सतत विकास से अभिप्राय है ऐसे अभिप्राय से जैसे ऐसे विकास से जो भावी पीढ़ियों की ज़रूरतों को पूरा करने की योग्यता को प्रभावित किए बिना वर्तमान समय की आवश्यकता को पूरी करता है। देखिए सतत विकास में हमने बताया कि सत्रह गोल होते हैं। आप चाहें तो सत्रह गोल को याद कर सकते हैं, इसके सत्रह गोल याद होना चाहिए, ठीक है, इसमें कोई भी दो राय नहीं है, याद बिल्कुल होना चाहिए सत्रह गोल। तो सत्रह गोल में अगर पहला है, पहला देखा जाए तो गरीबी की समाप्ति पहला ही गोल है, गरीबी की समाप्ति पहला गोल है। दूसरा है भूखमरी। अगर गरीबी की समाप्ति के लिए क्या करना पड़ेगा, भूखमरी को, भूखमरी की समाप्ति। तीसरा है लोगों के, जैसे भूखमरी खत्म होगी तो लोगों के स्वास्थ्य और आरोग्यता पर ध्यान दिया जाएगा, तो इसको बोल सकते हैं लोगों के स्वास्थ्य, लोगों का स्वास्थ्य पहला जरूरी है। गरीबी समाप्त करिए, फिर भूखमरी, फिर लोगों का स्वास्थ्य, फिर उसके बाद गुणवत्तापूर्ण शिक्षक जो एजुकेशन होगा, एजुकेशन को बहुत ही अच्छा करना, मतलब क्वालिटी एजुकेशन बोल सकते हैं। और ये चौथा पॉइंट था। पांचवा पॉइंट ये है कि जो लैंगिक समानता है, औरतों और लड़कियों और बच्चों में, लड़कों और बच्चों में भेदभाव का चीज़ें नहीं होना चाहिए, इसको बोलते हैं लैंगिक समानता। और नेक्स्ट है जो कि छठवां है, जल और स्वच्छता से संबंधित है, जल और स्वच्छता से संबंधित है छठा, जल और स्वच्छता से संबंधित है। सातवां वहीं पर हो गया किफ़ायती स्वच्छ ऊर्जा, किफ़ायती स्वच्छ ऊर्जा जो कि सातवां गोल है एसडीजी का। वहीं पर आठवां है, आठवां है उत्कृष्ट कार्य और आर्थिक विकास, तो उत्कृष्ट कार्य और आर्थिक विकास जो कि आठवां गोल है। वहीं पर नौवां गोल है उद्योग नवाचार बुनियादी ढांचे का विकास जो कि नौवां गोल है। दसवां है असमानताओं में कमी, दसवां गोल है। वहीं पे ग्यारहवां है संवहनी शहरी सामुदायिक विकास, ग्यारहवां है। वहीं बारहवां है जिम्मेदारी के साथ उप, उपयोग, उपभोग और उत्पाद जो कि बारहवां है। वहीं पर तेरहवां जो गोल है जलवायु की कार्रवाई जो कि तेरहवां गोल है, जलवायु कार्रवाई जो कि तेरहवां गोल है। चौदहवां गोल है जलीय जीवों की सुरक्षा, और जलीय जीवों की सुरक्षा जो कि जितने भी एक्वेटिक एनिमल हैं उनका सुरक्षा जरूरी है। और पंद्रहवां जो गोल है थलीय जलों की सुरक्षा, स्थलीय जीवों जो कि खास तौर से स्थलीय परिस्थिति में इस जीवन है उनका। और सोलहवां जो कि गोल है शांति, न्याय और सशक्त व्यवस्थाएं या संस्थाएं, शांति, न्याय और सशक्त संस्थाएं। सो सबसे लास्ट है लक्ष्यों के लिए भागीदारी, सत्रहवां गोल है। ठीक है, तो यही है सत्रह गोल को आपने देखा और सारे को हम लोग डिस्कस किए हैं वन बाय वन करके, जितने भी एसडीजी से संबंधित क्वेश्चन थे। अब देखते हैं नेक्स्ट में क्वेश्चन क्या है। एसडीजी का विकास की वह अवधारणा जिसके अंतर्गत वर्तमान की आवश्यकताओं को साथ साथ भविष्य की आवश्यकताओं में भी ध्यान रखा जाता है, उसको बोलते हैं धारणीय विकास। और नीति आयोग द्वारा हाल में ही सतत विकास लक्ष्य 2019-20 के अनुसार रखा गया प्रथम स्थान पर। देखिए 2022-23 में भी केरल ही प्रथम स्थान पर है, तो इसमें कोई भी वो नहीं है। 2002 में जोहान्सबर्ग में पृथ्वी सम्मेलन का मुख्य मुद्दा रहा है, पृथ्वी शिखर सम्मेलन का मुख्य मुद्दा रहा है सतत विकास। ठीक है, तो उन्नीस सौ बानवे में देखिए, उन्नीस सौ अगर देखा जाए उन्नीस सौ बानवे में हमारी पृथ्वी पर जो मंडरा रहे खतरों से संकट से निपटने के लिए जो विश्व भर में एक ऐसा रणनीति बनाया गया जो कि विश्व भर के सभी नेता ब्राजील के शहर जिसका नाम है Rio de Janeiro, Rio de Janeiro में सभी लोग ने एकजुटता दिखाई और पृथ्वी शिखर सम्मेलन में एकत्र हुए। इस सम्मेलन में क्या हुआ, जलवायु परिवर्तन, जलवायु परिवर्तन और ग्लोबल वार्मिंग जैसे जो गंभीर समस्याएं हैं, ग्लोबल वार्मिंग जैसे जो गंभीर समस्याएं हैं उस पर गहरी चिंता जताई गई और सभी लोग ने मिलकर इस जो कठिनाई है इससे लड़ने के लिए संकल्प लिया। टोटल 172 देशों ने रियो डी जेनेरियो में भाग लिया था। संयुक्त राष्ट्र द्वारा जो पर्यावरण और सतत विकास के मुद्दों पर आयोजित इस बैठक में शिरकत किया था एक सौ बहत्तर देशों के लोग। और रियो डी जेनेरियो में वर्ष उन्नीस सौ बानवे में संपन्न अंतर्राष्ट्रीय पृथ्वी शिखर जो संयुक्त राष्ट्र का पर्यावरण विकास सम्मेलन था। ठीक है, तो I hope इसको देखा आपने। पृथ्वी शिखर सम्मेलन का मुख्य मुद्दा 2002 में क्या रहा, तो पृथ्वी शिखर सम्मेलन के विषय में भी देखें कहाँ से स्टार्ट हुआ। ठीक है, इसको हम लोग बहुत ही अच्छे ढंग से देखने की कोशिश किए हैं। अब देखते हैं नेक्स्ट में क्या है। संयुक्त राष्ट्र संघ ने सतत विकास लक्ष्यों जो का निर्धारण किया है वह कुल मिलाकर एक सौ सत्रह लक्ष्य हैं और एक सौ उनहत्तर उपलक्ष्य हैं। ठीक है, इसके अलावा देखिए सतत विकास लक्ष्यों को प्राप्त करने की दिशा में विभिन्न देशों द्वारा प्राप्त किए गए प्रयासों की प्रगति जानने हेतु निर्माण किया गया है सस्टेनेबल डेवलपमेंट इंडेक्स का निर्माण किया गया है। विश्व पर्यावरण दिवस जो कि 5 जून को मनाया जाता है, विश्व पर्यावरण दिवस।
ठीक है, और देश के प्राकृतिक पूंजी में सम्मिलित किए जाते हैं वन, जल और खनिज देश की प्राकृतिक पूंजी में सम्मिलित किए जाते हैं। ठीक है, इसके अलावा देखिए उन्नीस सौ वे संसाधन जो प्रकृति द्वारा हमें प्रदत्त होते हैं उसको बोलते हैं प्राकृतिक पूंजी और प्राकृतिक संसाधन। उन्नीस सौ बहत्तर में, उन्नीस सौ बहत्तर में देखिए, उन्नीस सौ बहत्तर में आयोजित किया गया था स्टॉकहोम अंतर्राष्ट्रीय शिखर सम्मेलन को आयोजित किया गया था उन्नीस सौ बहत्तर में। इसके अलावा देखिए सौर विकिरण की सबसे महत्वपूर्ण भूमिका होती है जलचक्र में। सौर भूकरण, सौर विकिरण की सबसे महत्वपूर्ण भूमिका होती है। अब देखते हैं नेक्स्ट में, वर्षा की मात्रा निर्भर करती है वायुमंडल की नमी पर वर्षा की मात्रा निर्भर करती है। वहीं पर देखिए राष्ट्रीय पर्यावरण अभियांत्रिकी शोध संस्था जिसको बोलते हैं नीरी, नीरी की अवस्था अवस्थित है नागपुर। नागपुर कहाँ पे है? महाराष्ट्र में है। तो राष्ट्रीय पर्यावरण अभियांत्रिकी शोध संस्थान नीरी महाराष्ट्र के नागपुर शहर में स्थित है। और इसका स्थापना अगर देखा जाए तो उन्नीस सौ उन्नीस सौ अंठावन में, जो कि केंद्रीय लोक स्वास्थ्य इंजीनियरिंग शोध संस्थान एक तरह से बोला जाए लोक संस्थान के रूप में हुआ। और इनके वाटर सप्लाई, सीवरेज प्लान, इस सभी जो बीमारियां हो गया, संबंधित बीमारियां हो गया, औद्योगिक प्रदूषण की रोकथाम के क्षेत्र में विकास के लिए इसका किया गया था। बाद में इसको नीरी नाम दिया गया। ठीक है, नीरी नाम दिया गया। और इसके अलावा देखिए नेशनल, बहुत इंपॉर्टेंट है, नेशनल इन्वायरमेंट अथॉरिटी, ये भी एक संस्था है, प्राधिकरण है, राष्ट्रीय पर्यावरण प्राधिकरण। इसका पूरा नाम वही है कि राष्ट्रीय पर्यावरण अपीलीय प्राधिकरण। इसका गठन वन और पर्यावरण मंत्रालय के द्वारा किया गया और इसका काम ही है कि जो भी मामले हैं जो कि खासतौर से प्रतिबंधित क्षेत्रों में ऐसे मामले को देखने के लिए जो पर्यावरण मंजूरी होता है, अगर मान लीजिए किसी को पेड़ की कटाई करना है या कुछ ऐसा करना है, बांध बनाना है, तो पर्यावरण की मंजूरी लेना ज़रूरी होता है। तो इसलिए इनका नेशनल एनवायरनमेंट अथॉरिटी का स्थापना किया गया उन्नीस सौ संतानवे में इसका स्थापना किया गया। ठीक है, इसके अलावा देखिए वर्ल्ड विश्व मौसम विज्ञान संगठन डब्ल्यू एम ओ का भी देख लेते हैं। डब्ल्यू एम ओ के विषय में भी, डब्ल्यू एम ओ एक विशेषज्ञ एजेंसी है जो पृथ्वी के वायुमंडल की दशा और व्यवहार का अध्ययन करती है। तेईस मार्च उन्नीस सौ पचास को विश्व मौसम विज्ञान अधिसमय लागू हुआ। ठीक है, इसके अलावा अगर देखा जाए तो विश्व मौसम विज्ञान संगठन बाद में अस्तित्व में आया जो कि उन्नीस सौ इक्यानवे में, इक्यावन में। इसके अलावा इसका मुख्यालय है वर्ल्ड जो इंटरनेशनल वर्ल्ड मेट्रोलॉजी मेट्रोलॉजिकल ऑर्गेनाइजेशन का जो मुख्यालय है स्विट्जरलैंड में है। ठीक है, इसके अलावा एक और इम्पोर्टेंट है U N E P, United Nation Environment Programme, जो कि यू एन ई पी के विषय में जो कि आगे हम लोग डिस्कस करेंगे। यू एन ई पी के विषय में अगर देखा जाए तो संयुक्त राष्ट्र पर्यावरण कार्यक्रम जो कि वर्ष स्थापना उन्नीस सौ बहत्तर में किया गया था, इसका मुख्यालय कहाँ पे है? नैरोबी में है। और वर्तमान में जो प्रमुख डेनमार्क है, डेनमार्क की इंगर एंडरसन है इसका प्रमुख, ठीक। तो अभी अभी अलग हो गए होंगे, अभी जो होगा तो उसको आप देख सकते हैं, ठीक है। तो I hope इतना क्लियर हो गया। हम लोग देखे हैं नीरी के विषय में, एन ई ए के विषय में जिसको बोलते हैं national environment authority, W M O के विषय में देखे हैं और यू एन ई पी के विषय में भी देख लिए हैं, ठीक है। इसके अलावा ग्रीन पीस इंटरनेशनल है, ये भी एक गैर गैर सरकारी पर्यावरण संगठन है, इसमें पचपन से अधिक देश हैं, इसका मुख्यालय नीदरलैंड में है। तो संगठनों के विषय में देखें, देखिए नीरी की स्थापना उन्नीस सौ अंठावन में हुई थी। सतत विकास के लिए सबसे आवश्यक है कि जैविक विविधता का संरक्षण, प्रदूषण का निरोध और नियंत्रण, इसके अलावा निर्धनता को घटाना जो कि सतत विकास के लिए आवश्यक है। टोटल सत्रह गोल है, सत्रह गोल को हम लोग देख लिए हैं। इसके अलावा हम लोग देखते हैं पृथ्वी शिखर सम्मेलन का आयोजन कहाँ पे किया गया था? रियो में किया गया था। संयुक्त राष्ट्र संघ द्वारा पर्यावरण और सतत विकास पर पहला पृथ्वी शिखर सम्मेलन उन्नीस सौ बानवे में रियो डी जेनेरियो जो कि ब्राजील में किया गया था। The limit to growth report का प्रकाशन उन्नीस सौ बहत्तर में किया गया। ब्रंटलैंड ब्रंटलैंड रिपोर्ट आयोग का प्रकाशन अप्रैल उन्नीस सौ सत्तासी में हुआ। ब्रंटलैंड रिपोर्ट आयोग का प्रकाशन उन्नीस सौ सत्तासी में हुआ। मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल का प्रवर्तन कब हुआ? सितंबर उन्नीस सौ सितंबर उन्नीस सौ सत्तासी में मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल का प्रवर्तन हुआ, ठीक है। इसके अलावा देखते हैं पृथ्वी शिखर सम्मेलन में इक्कीसवीं सदी के लिए पर्यावरण विकास हेतु कार्यक्रम निर्धारित किए गए। इन कार्यक्रम का नाम रखा गया एजेंडा 21। वहीं पर देखिए रियो 20 घोषणा पत्र का जो शीर्षक था वह था द फ्यूचर वी वांट, ठीक है। इसके अलावा हम नेक्स्ट में देखते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन को देखते हैं। पृथ्वी के चारों ओर गैसों के समूह को क्या बोलते हैं? आपको पता है पृथ्वी के चारों ओर गैसों के समूह को वायुमंडल बोलते हैं। वायु एक तरह का मिश्रण है, इसमें अठहत्तर परसेंट नाइट्रोजन, ऑक्सीजन इक्कीस percent, argon point nine three percent, वहीं पर carbon dioxide point zero three eight. ये सारी गैसें मिलकर एक वायुमंडल का निर्माण करती हैं। नोबल गैस में अगर देखा जाए तो रेडान नोबल गैस है, सबसे अधिक है नाइट्रोजन गैस। वहीं पर पृथ्वी में पाए जाने वाली वनस्पति पेड़ पौधे समाप्त हो जाते हैं अगर ऑक्सीजन नहीं होगी। ऑक्सीजन बहुत इंपॉर्टेंट गैस है। ऑक्सीजन जो कि पेड़ पौधे होते हैं ऑक्सीजन का उत्सर्जन करते हैं, वहीं पर कार्बन डाइऑक्साइड जैसे खतरनाक जो गैस है उसका अवशोषण करता है। साथ ही साथ वे कार्य जो पौधे का नहीं है, वायु का प्रदूषण पौधा कार्य नहीं करता है, जबकि प्रदूषण को कम ही करता है। पृथ्वी के कार्बन चक्र में कार्बन डाइऑक्साइड जुड़ता है श्वसन जैसे पदार्थ का अपक्षय और ज्वालामुखी क्रियाओं द्वारा जुड़ता है।
कार्बन पृथ्वी पर बहुत सारी अवस्थाओं में पाया जाता है। यह अपने मूल रूप में ग्रेफाइट और हीरा में पाया जाता है कार्बन, ठीक है। इसके अलावा नेक्स्ट में देखिए, पृथ्वी के कार्बन चक्र में कार्बन डाइऑक्साइड की मात्रा को नहीं बढ़ाता है प्रकाश संश्लेषण। अपक्षय का विचार क्या है? एक प्राकृतिक क्रिया से जो चट्टानों के सूक्ष्म कणों में विभक्त करती है, उसी को बोलते हैं अपक्षय। इसके अलावा देखिए विश्व मौसम विज्ञान संगठन का मुख्यालय, अभी जस्ट हम लोग देखे हैं डब्ल्यू एम ओ का, वर्ल्ड मेट्रोलॉजिकल ऑर्गेनाइजेशन का जो मुख्यालय है कहाँ पे? जेनेवा में है, जो कि स्विट्जरलैंड में है, जिसकी स्थापना 23 मार्च उन्नीस सौ इक्यावन को हुआ। वर्ल्ड मेट्रोलॉजिकल कन्वेंशन जो कि लागू हुआ 23 मार्च 1950 को। और UNEP environment, United Nation environment programme का मुख्यालय जो कि नैरोबी है, केन्या में। इसके अलावा देखिए संयुक्त राष्ट्र पर्यावरण सभा का जो चौथा सत्र आयोजित हुआ नैरोबी केन्या में आयोजित हुआ है। UNEP United Nations environmental programme की स्थापना उन्नीस सौ बहत्तर में किया गया। वर्तमान प्रमुख थे इंगर एंडरसन, जो कि अभी है। अब देख लीजिएगा इसको कौन होंगे। इसके लिए इसके अलावा देखिए ईपीए को हम लोग देखे हैं, इन्वायरमेंट प्रोटेक्शन एजेंसी, इसके विषय हम लोग डिस्कस किए हैं। ईपीए के विषय में पूरा कंप्लीट वे में हम लोग डिस्कस किए हैं। और इसके अलावा देखते हैं नेक्स्ट में सही सुमिलित करना है। सही सुमिलित जो नहीं है, क्योटो प्रोटोकॉल जल संरक्षण संबंधित है, बिल्कुल गलत है। अब देखते हैं कार्टेजेना प्रोटोकॉल किससे संबंधित है? बायोसेफ्टी से। स्टॉकहोम सम्मेलन अनवरत जैविक प्रदूषण संबंधित है। मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल ओजोन पर्वत से संबंधित है। वहीं पे देखिए ग्रीन वाश किसको इंगित करता है? पर्यावरण संरक्षण का झूठा वादा करना ग्रीन वाश इंगित करता है। इसके अलावा देखिए इन्वायरमेंटल प्रोटेक्शन एजेंसी संयुक्त राष्ट्र अमेरिका की एक संघीय एजेंसी है जिसकी स्थापना 2 दिसंबर 1970 को हुआ। Environmental protection agency N E A national environment authority इसका फुल नियम है। इसके अलावा आप देखते हैं नेक्स्ट में, नेक्स्ट में देखते हैं, नेक्स्ट में देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन को, नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए ग्रीन पीस इंटरनेशनल का मुख्यालय जो कि नीदरलैंड में है, जिसका जगह है एम्स्टर्डम, नीदरलैंड के एम्स्टर्डम में है। और ग्रीन पीस इंटरनेशनल एक गैर सरकारी पर्यावरण संगठन है। ईगो मार्क, ईगो मार्क क्या है? ईगो मार्क एक भारतीय उत्पादों को दिया जाता है जो कि पर्यावरण के प्रति महत्वपूर्ण हो, उसको ईगो मार्क दिया जाता है। ब्यूरो ऑफ इंडियन स्टैंडर्ड द्वारा वर्ष उन्नीस सौ इक्यानवे में दिया गया ईगो मार्क प्रमाण पत्र। नेक्स्ट देखिए पर्यावरण अनुकूलन उत्पाद उपभोक्ताओं को चिन्हित करने के लिए सरकार ईगो मार्क देती है।
सस्टेनेबल एग्रीकल्चर का क्या अर्थ है? सस्टेनेबल एग्रीकल्चर का अर्थ है भूमि का इस प्रकार प्रयोग की उसकी गुणवत्ता क्या रहे, अक्षुण्ण बनी रहे, उसको बोलते हैं सस्टेनेबल एग्रीकल्चर। बहुत ज़रूरी है सस्टेनेबल एग्रीकल्चर। आज के समय क्या होता है, पैदावार को बढ़ाने के लिए तमाम तरह से चीज़ें का यूज किया जाता है, खासतौर से खतरनाक खतरनाक खादों का, फर्टिलाइजर्स का यूज किया जाता है, जिसकी वजह से ह्यूमन बींग्स को बहुत ज़्यादा इफेक्टिवनेस और साथ ही साथ ज़मीन की जो उर्वरता शक्ति है इससे कमज़ोर होती है। ठीक है, बहुत सारी चीज़ें इसको हानिकारक होता है। तो सस्टेनेबल एग्रीकल्चर बहुत ज़रूरी है आने वाले समय में। भारत में टिकाऊ कृषि के लिए राष्ट्रीय मिशन चल रहा है 2014-15 से। ग्रीन हाउस फार्मिंग प्रारंभ करने वाला जो राज्य है वह है पंजाब राज्य। साथ ही साथ देखिए प्राकृतिक वनस्पति जलवायु का सही सूचकांक को देखते हैं। आ, सही सूचकांक है, बिल्कुल करेक्ट है। और जलप्रिय पौधे आर्द्र जलवायु में पाए जाते हैं, दोनों ही कथन सही है। अब नेक्स्ट देखते हैं, नगरीकरण और औद्योगिकरण क्यों हानिकारक है? क्यों हानिकारक है? क्योंकि नगरीकरण होगा तो जाहिर सी बात है पेड़ पौधों को काट कर ही होगा। जहाँ जंगल झाड़ियाँ हैं उसको सफाई कर कर उसको सफाई करेंगे तो पेड़ पौधे कटेगा तो जाहिर सी बात है हानिकारक होंगे। पेड़ पौधे कटेंगे तो जो उनसे पेड़ पौधों से डिपेंड जीव जंतुएँ हैं, जीव जंतु हैं, उनको मारा जाएगा। तालाबों का नष्ट होगा, तालाबों में गंदा पानी जाएगा, सीवरेज की समस्या होगी, बहुत सारा चीज़ें देखने को मिलता है, जिसकी वजह से क्या होगा, संतुलित विकास के लिए, पर्यावरण और पारिस्थितिकी के लिए, जैव विविधताओं के संरक्षण के लिए, तो ये जो मेन पॉइंट है इसके लिए बहुत ज़्यादा हानिकारक होगा। ठीक है, इसके अलावा नेक्स्ट देखते हैं, राष्ट्रीय हरित न्यायाधिकरण अधिनियम 2010 भारतीय संविधान के जिस प्रावधान के अनुरूप अधिनियमित हुआ उसमें से स्वस्थ पर्यावरण के अधिकार के अनुरूप जो अनुच्छेद 21 के अंतर्गत जीवन के अधिकार का अंग माना जाता है। वहीं पर देखते हैं नेशनल ग्रीन ट्रिब्यूनल के अध्यक्ष जस्टिस आदर्श कुमार गोयल हैं। और राष्ट्रीय हरित न्यायाधिकरण की स्थापना राष्ट्रीय हरित न्यायाधिकरण अधिनियम 2010 के तहत किया गया, 18 अक्टूबर 2010 को किया गया। ग्रीन डेवलपमेंट पुस्तक के लेखक डब्ल्यू एम एडम्स हैं, ग्रीन डेवलपमेंट पुस्तक के लेखक। उन्नीस सौ बासठ में प्रकाशित पुस्तक जिसका नाम है साइलेंट स्प्रिंग, जिसे विश्व के पर्यावरण आंदोलन की गति मिली है, वह लेखक हैं रेचल कार्सन। इसका देखिए आमतौर पर समाचारों में आने वाले रियो प्लस ट्वेंटी सम्मेलन है, धारणी विकास सस्टेनेबल डेवलपमेंट पर संयुक्त राष्ट्र सम्मेलन है, समाचारों में आने वाले रियो प्लस ट्वेंटी सम्मेलन है। रियो प्लस ट्वेंटी धारणी विकास पर संयुक्त राष्ट्र सम्मेलन का लघु नाम है यह सम्मेलन, जो कि वर्ष 2022 में रियो डी जेनेरियो शहर ब्राजील में है, वहाँ पे संपन्न हुआ। इसमें 172 से अधिक देश ने इसमें सम्मिलित हुए, जो कि इसका सम्मेलन जो किया गया रियो डी जेनेरियो में, धारणी विकास पर संयुक्त राष्ट्र सम्मेलन का लघु नाम है, ठीक है। इसके अलावा हम लोग नेक्स्ट में देखते हैं, नेक्स्ट में क्या है। नेक्स्ट में हरित अर्थव्यवस्था पर कार्रवाई करने के लिए भागीदारी, जिसको बोलते हैं partnership for action on green economy का सृजन किया गया रियो डी जेनेरियो में 2012 के संधारणी विकास पर संयुक्त राष्ट्र सम्मेलन में। पृथ्वी शिखर सम्मेलन या पृथ्वी सम्मेलन प्लस फाइव का आयोजन हुआ उन्नीस सौ संतानवे में। तेईस जून से लेकर सत्ताईस जून उन्नीस सौ संतानवे में संयुक्त राष्ट्र महासभा ने एक विशेष बैठक का आयोजन किया जो रियो प्लस फाइव या पृथ्वी सम्मेलन प्लस फाइव के नाम से जाना जाता है, तो यह है न्यूयॉर्क में। इसके अलावा देखिए वैज्ञानिक, अर्थविदों, सिविल सेवकों, व्यवसायियों की एक संस्था जो मानवता के समक्ष उपस्थित होने वाली वैश्विक चुनौतियों के समाधान हेतु सुझाव देती है, उसको बोलते हैं क्लब ऑफ रोम। इसके अलावा देखते हैं अर्थ समिट या पृथ्वी शिखर सम्मेलन स्टॉकहोम सम्मेलन की बीसवीं वर्षगांठ मनाने के लिए आयोजित किया गया। इस सम्मिलित देशों ने धारणी विकास के लिए एक कार्यवाही योजना स्वीकृत किया जिसे एजेंडा 21 के नाम से जाना जाता है। इसके बाद देखिए कई प्रतिरोपित पौधे इसलिए नहीं बढ़ते क्योंकि प्रतिरोपण के दौरान अधिकांश जो मूल रोम हो नष्ट हो जाते हैं। इसके बाद देखिए मूल रोम की कोशा भित्ति मुख्यतः सेलुलोज की बनी होती है, ठीक है। और मूल रोम मृदा से चिपके रहते हैं पेक्टिन के कारण। ये दोनों ही क्वेश्चन बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। ये मूल रोम की कोशा भित्ति का मुख्यतः सेलुलोज की बनी होती है और पेक्टिन के कारण क्या होता है, आपस में चिपके रहते हैं। इसके अलावा देखते हैं नेक्स्ट में, नेक्स्ट में क्या है, पर्यावरण अपकर्षण से क्या अभिप्राय है। पर्यावरण अभिकर्षण से अगर देखा जाए तो पर्यावरणीय गुणों का पूर्ण रूप से निम्नीकरण, मानवीय क्रियाकलापों से विपरीत परिवर्तन लाना, साथ ही साथ पारिस्थितिकी विभिन्नता के परिणाम स्वरूप पारिस्थितिकी असंतुलन। देखिए यही है पर्यावरण असंतुलन, संतुलन के संरक्षण से संबंधित वन नीति, पर्यावरण सुरक्षा अधिनियम उन्नीस सौ छियासी और औद्योगिक नीति और शिक्षा नीति, ये दोनों ही पर्यावरण संतुलन के संरक्षण से संबंधित है। इसके अलावा नेक्स्ट क्वेश्चन को भी देखते हैं जो प्रीवियस ईयर क्वेश्चन है, इसको भी देख लेते हैं। एनजीटी, सही कथन देखना, एनजीटी पर्यावरण न्याय उपलब्ध कराता है, बिल्कुल करेक्ट है। और उच्चतर न्यायालयों में मुकदमे के भार को कम करने में सहायता करता है, जबकि सीपीसीबी झरनों, कुओं की सफाई को प्रोत्साहन करता है और देश में जो वायु की क्वालिटी है उसको सुधार लाने का लक्ष्य रखता है एनजीटी, नेशनल ग्रीन ट्रिब्यूनल।
ठीक है, इसके अलावा हम लोग नेक्स्ट में देखते हैं जैव विविधता पर अधिसमय जलवायु परिवर्तन पर संयुक्त राष्ट्र ढांचा के लिए वित्तीय क्रियाविधि के रूप में कौन कार्य करता है, उसका नाम है जी ई एफ, भूमंडलीय पर्यावरण सुविधा जिसको बोलते हैं, ग्लोबल इन्वायरमेंटल एनवायरनमेंट फैसिलिटी की स्थापना जो किया गया रियो अर्थ समिट उन्नीस सौ बानवे के द्वारा किया गया। अब देखते हैं नेक्स्ट में, नेक्स्ट में इसका नेक्स्ट क्वेश्चन है जो कि प्रीवियस ईयर का क्वेश्चन है, uppsc और uppsc जैसे एग्जामों में आया हुआ क्वेश्चन है। क्वेश्चन का लेवल बहुत ही स्टैंडर्ड रखा गया है, यही सब क्वेश्चन बार बार रिपीट होता है। देखिए U N F triple C जो कि अल्प विकसित देशों को अल्प विकसित देश की नीति जिसको बोलते हैं least development develop country fund उपलब्ध कराता है। कौन कराता है? जी एफ कराता है। इसके अलावा ग्लोबल एनवायरनमेंट फैसिलिटी जिसको बोलते हैं, विशेष जलवायु परिवर्तन निधि the special climate change fund की स्थापना कॉप सेवन की बैठक माराकेश से निर्देश प्राप्त के आधार पर हुआ था। जी एफ के मुख्य कार्यकारी अधिकारी हैं या अध्यक्ष कार्लोस मैनुअल एंड्रियोज। पलाचीमाड़ा, पलाचीमाड़ा जो कि पर्यावरण की अपार क्षति के कारण चर्चा में रहा है, वह कहाँ पे है? पलाचीमाड़ा केरल में अवस्थित है। केरल भारत की एक स्टेट है जो कि साउथ इंडियन का, साउथ इंडियन है। पर्यावरण सुरक्षा अधिनियम ईपीए को अन्य किस नाम से जाना जाता है? इसको बोलते हैं छाता विधान। वहीं पर उन्नीस सौ बहत्तर में स्टॉकहोम में आयोजित संयुक्त राष्ट्र के प्रथम मानव पर्यावरण सम्मेलन के निर्णयों को कार्यान्वित करने के उद्देश्य से भारत सरकार ने पारित किया पर्यावरण संरक्षण अधिनियम उन्नीस सौ छियासी को भारत सरकार ने पारित किया। ठीक है, इसके अलावा पर्यावरण संरक्षण अगर देखा जाए, पर्यावरण संरक्षण अधिनियम उन्नीस सौ छियासी में पारित हुआ, इसी को बोलते हैं छाता विधान। और वहीं पर उन्नीस सौ बहत्तर में स्टॉकहोम में आयोजित संयुक्त राष्ट्र के जो प्रथम मानव पर्यावरण सम्मेलन के निर्णयों को कार्यान्वित करने के लिए भारत सरकार ने पर्यावरण संरक्षण अधिनियम को पारित कराया था। ठीक है, और देखिए जेनेटिक इंजीनियरिंग अनुमोदन समिति, जेनेटिक इंजीनियरिंग अनुमोदन समिति का गठन किया गया पर्यावरण संरक्षण अधिनियम उन्नीस सौ छियासी के अंतर्गत। वहीं पर देखिए जेनेटिक इंजीनियरिंग अनुमोदन समिति जिसको बोलते हैं जेनेटिक इंजीनियरिंग अप्रूवल कमेटी का नाम बदल दिया गया और आनुवंशिक इंजीनियरिंग अनुमोदन समिति शब्दों के स्थान पर आ, क्या शब्द रखे गए हैं, आनुवंशिक इंजीनियरिंग आकलन कमेटी जिसको बोलते हैं जेनेटिक इंजीनियरिंग अप्रेजल कमेटी रखा गया है। इसके अलावा देखिए नेक्स्ट, अपने वार्षिक सर्वेक्षण के परिणाम के रूप में नेशनल जियोग्राफिक सोसाइटी और अंतर्राष्ट्रीय मतदान कंपनी ग्लोब स्कैन ने ग्रीन, ग्रीन इंडेक्स 2009 स्कोर के तहत भारत को शीर्ष स्थान दिया है। वह स्कोर विभिन्न देशों के पर्यावरण के रूप में धारणीय उपभोक्ता व्यवहार का मापक है। और भारत में कृषि के पर्यावरण अनुकूलन दीर्घ अस्थायी विकास के लिए जो रणनीति सर्वश्रेष्ठ है उसमें से मिश्र सहेसन, कार्बनिक खादें, नाइट्रोजन यौगिकरण पौधे और कीट प्रतिरोध सस्य किस्में। प्राकृतिक कृषि का जो अन्वेषण है वह है माना सोबू फुकफुका। पर्यावरण संरक्षण के लिए ग्रीन आर्मी को प्रारंभ किया गया, ऑस्ट्रेलिया ने आरंभ किया। विकास का वह पक्ष जो बीसवीं सदी के अस्सी के दशक के मध्य विकास के नकारात्मक पक्ष की चर्चा में रहा है वह है राजनीतिक और विकास। ठीक है, इसके अलावा नेक्स्ट में देखते हैं। देखिए नेक्स्ट चैप्टर में है पारिस्थितिकी तंत्र, इसको हम लोग थोड़ा सा डिटेल्स वे में देखने की कोशिश करेंगे, तो बने रहिएगा।